आज की रेसिपी है the most wanted Hyderabadi biryani. Hyderabad की biryani पूरे इंडिया में हर जगह फ़ेमस है। वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिए और देखिए किस तरीके से आप घर पे बना सकते हैं hyderabadi biryani. यहाँ पे मैंने एक कंटेनर ले लिया है, उसमें हम एक कप चावल डालेंगे और हम इसको पानी में भिगो देंगे करीब एक घंटे के लिए। चावल आप high quality basmati rice use करें और इसको आप एक घंटे के लिए साइड में रख दें। Paneer को मैरिनेट करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है Paneer, जिसको मैंने इस तरीके से बड़े बड़े क्यूब्स में पीसेस में कट कर लिया है। हम डालेंगे इसके ऊपर बारीक कटा हुआ धनिया और हम डालेंगे इसके अंदर फ्राई किए हुए प्याज। प्याज को आप गोल्डन ब्राउन डीप फ्राई कर लें। इसी में साथ में हम डालेंगे थोड़ी सी लौंग, साबुत छोटी इलायची और हम डालेंगे इसके साथ में तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ता को आप हाथ से इस तरीके से क्रश कर लें और उसके अंदर डाल दें। और आप इसके अंदर डालें दालचीनी। मैंने यहाँ पे दो स्टिक्स ले ली हैं दालचीनी की। हम इसमें डालेंगे साथ में जीरा। जीरा ऐड करने के बाद में आप इसमें डालें एक चम्मच सरसों का तेल या आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं और साथ में डालें एक चम्मच गर्म घी। ये डालने के बाद में हम इसके अंदर डालेंगे मसाले। एक टेबलस्पून हम डालेंगे इसके अंदर garam masala. नमक हम ऐड करेंगे वन टीस्पून। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन टीस्पून हम डालेंगे इसके अंदर धनिया पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर, सिका हुआ जीरा, वन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर। मसाले अच्छे से ऐड कर दिए हैं। आप यहाँ पे हाफ लेमन स्क्वीज़ कर लें, अच्छे से नींबू का रस इसमें आप डालें और अच्छे से हाथों से आप पूरे मसाले को मिक्स कर लें, Paneer को अच्छे से मैरिनेट कर लें। ये देखिए Paneer अच्छे से मैरिनेट हो चुके हैं मसाले के अंदर। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे दही। यहाँ पे मैंने थिक कर्ड लिया है, आप कोशिश करें दही आप गाढ़ा ही लें। दही को आप इस तरीके से अच्छे से Paneer में प्रॉपरली मिक्स कर लें ताकि मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए, एकदम प्रॉपर मैरिनेशन हमारा रेडी हो जाए। अब इस मैरिनेशन को हम एक घंटे के लिए रख देंगे साइड में। एक घंटे बाद में हम कंटेनर में पानी गर्म करेंगे। इसमें हम डालेंगे किसा हुआ अदरक और लहसुन। आप चाहे तो पेस्ट बना सकते हैं और चाहे तो आप इसे कूट भी सकते हैं। दो लाल मिर्च, दालचीनी, बड़ी इलायची और इसके साथ में हम डालेंगे छोटी इलायची, थोड़ी सी लौंग और तेज पत्ता। हाथ से क्रश करते हुए इस तरीके से पानी में डाल दें। पानी को आप हाई फ्लेम पर रखें ताकि पानी और अच्छे से बॉईल होने लग जाए। हम इसमें साथ में डालेंगे थोड़ा सा जीरा। अच्छे से मिक्स करें और पानी में बॉईल आने दें। साथ ही इसमें आप ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा नमक। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। चावल जो हमने भिगोए थे एक घंटा हो चुका है, मैरिनेशन को भी एक घंटा हो चुका है। अब भीगे हुए चावल हम इस गर्म पानी में ऐड कर देंगे और चावल को हम बॉईल होने देंगे।
चावल का बॉईल होने दें और इसके अंदर आप आधा नींबू का रस डाल दें। चावल को यहाँ हमें पूरा नहीं पकाना है। जैसे ही आपको लगे चावल 50 परसेंट कुक हो चुका है, आप साइड में एक पैन को रखें गैस के ऊपर और जो मैरिनेशन हमने रेडी किया था वो आप अच्छे से स्प्रेड कर दें। यहाँ आपको ऑयल या घी अलग से डालने की ज़रूरत नहीं है। जो हमने मैरिनेशन में ऑयल घी डाला है वो इनफ है। ये मैरिनेशन को अच्छे से हम पैन में स्प्रेड कर देंगे इवनली। लगभग हमारे चावल जो 50 परसेंट कुक हुए थे, अब ऑलमोस्ट 60 टू 70 परसेंट भी कुक हो चुके हैं। अब यहाँ हम फटाफट से जल्दी जल्दी थोड़ा सा हाथ चलाएँगे और जो 70 परसेंट हमारे राइस कुक हो चुके हैं, अब हम वो स्प्रेड करेंगे। चावल भी साइड में बॉईल हो रहे हैं और हम यहाँ पे लेयरिंग भी कर रहे हैं। हम लेयरिंग करते जाएँगे और चावल भी धीरे धीरे और ज़्यादा कुक होते जाएँगे। जब 70 परसेंट चावल कुक हो जाता है, तब आप उसकी सबसे नीचे वाली लेयरिंग करें। धीरे धीरे चावल 80 परसेंट भी कुक होने लग जाएगा। वैसे ही आप उसकी लेयरिंग और ऊपर करते जाएँ। आप देखेंगे, मैं चावल की लेयरिंग करती जा रही हूँ। चावल साइड में मेरे बॉईल भी हो रहे हैं, मैं गैस बंद नहीं कर रही हूँ क्योंकि वो भी हाफ़ कुक है। सेवेंटी परसेंट कुक से मैंने शुरू किया था। चावल मेरे बॉईल हुए, मैंने स्प्रेड करना शुरू किया। एंड तक चावल मेरे हंड्रेड परसेंट बॉईल हो जाएँगे, उसकी मैं लेयरिंग एकदम टॉप पे कर दूँगी। मैरिनेशन के साथ पे जो नीचे की लेयर है चावल की, वो भी धीरे धीरे कुक होने लग जाती है। तो सेवेंटी परसेंट चावल जब कुक हो जाते हैं, तब आप उसको लेयरिंग करना शुरू कर दें। और ऊपर के चावल जो एकदम टॉप लेयर पे रहते हैं, वो ऑलरेडी कुकड रहते हैं तो उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। चावल अच्छे से मैं इवनली स्प्रेड कर रही हूँ, ये देखिए, अच्छे से प्रॉपर मेरी लेयरिंग हो चुकी है। अब हम इसके अंदर फ्राई किए हुए अनियंस अच्छे से स्प्रेड करेंगे। आप इसमें थोड़ा सा धनिया स्प्रिंकल करें और हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और इसके ऊपर हम डालेंगे घी। आप इसमें गरम गरम घी अच्छे से डालें चारों तरफ चावल में। और यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच सैफरन मिल्क बना के रखा था, वो मैं अच्छे से यहाँ पे स्प्रेड कर रही हूँ। और उसके बाद में हम इसे चढ़ाएंगे दम पे। दम पे चढ़ाने के लिए जनरली हम आटे का यूज़ करते हैं, वो हम यहाँ नहा करके हम इसको यहाँ पे इस तरीके से फॉइल से कवर कर लेंगे, जो थोड़ा सा इजी भी है और थोड़ा वेस्टेज भी कम होता है। तो मैं दम पे चढ़ाने के लिए ये प्रेफर करती हूँ। आप इस तरीके से पैन को कवर कर लें, चावल को लो फ्लेम पे कर दें और 10 से 15 मिनट के लिए आप उसे पकने दें। आप इस तरीके से इसमें थोड़ा सा होल कर दें और लो फ्लेम पे चावल को पकने दें। 10 से 15 मिनट से ज़्यादा आप उसे ना पकने दें। 10 से 15 मिनट बाद में आप देखेंगे biryani हमारी एकदम रेडी हो चुकी है। आप इसे हटा के पैन को साइड में रखें, पाँच मिनट थोड़ा सा इसे नॉर्मल होने दें और उसके बाद में आप इसे ओपन करें और गरम-गरम Paneer tikka biryani आप सर्व करें। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगी होगी और हैदराबाद की biryani अगर आपने नहीं खाई है तो ये ज़रूर ट्राई करें और अगर आपने खाई है तो आपको ये हैदराबाद की biryani की ज़रूर याद दिलाएगी।
Biryani को रायते के साथ में खाया जाता है तो आप ज़रूर इसे रायते के साथ में खाएं और रायते के साथ में ज़रूर सर्व करें। अगर आपको भी मेरी तरह biryani बहुत पसंद है तो आपको ये biryani बहुत अच्छी लगेगी। ज़रूर ट्राई करें, मुझे कमेंट में बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो शेयर करें, लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।